इन्जी टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन तबाएं अब पंजाब की बात करते हैं पंजाब में कॉंग्रिस की कलहा पर एक बड़ी खबर आ रही है सूत्रों के मुताबेक कॉंग्रिस पैनल के साथ मीटिंग में मुख्यमंत्री कैप्चन अमरंदर सिंग ने नवजोद सिंग सिद्धू को लेकर कड़ी आपती दर्ज कराई है पैनल के साथ बैठक के दौरान कैप्चन अमरंदर सिंग काफी आराज नजर आए और कहा कि सिद्धू के बयानों की वजह से पाटी को काफी नुकसान हो रहा है आला कमान के बनाए गए पैनल ने कैप्चन अमरंदर सिंग से चिनाफ के दौरान किये गए वादों को जग पूरा करने के लिए भी कहा उन्हें ये नसीहत दी गए और कैप्चन अमरंदर सिंग को बताया कि विधायकों ने कहा है कि वो वादे पूरा ना होने के कारण अपने अपने क्षेत्रों में नहीं जा पा रहे हैं सूत्रों के मताबिक जानकारी ये भी है कि बैठक में सिद्धू पर चर्चा नहीं हुई नवजोट सिंग सिद्धू प्रदेश अध्यक्ष का पद चाहते हैं ये भी हमें खबर मिल रही है लेकिन कैप्टन अमरंदर सिंग इस पर राजी नहीं है और वो सिद्धू को डिप टी सीम का पद देने को तयार है लेकिन सिद्धू डिप टी सीम बनना नहीं चाहते वो प्रदेश अध्यक्ष बनना चाहते हैं